हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची, जो झारखंड ओलंपियाड 2022 का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसका अनऑफिशियल मॉडल क्वेश्चन आ चुका है। तो आज class 8 का अनऑफिशियल model question आज हम लोग सॉल्व करेंगे ओलंपियाड 2022 का। आज के इस वीडियो में हम लोग जनरल नॉलेज का 10 को क्वेश्चन देखेंगे। इससे पीछे की वीडियो में आपको रीजनिंग और मैथ का क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करके दे चुके हैं। तो चलिए आज का हम लोग पहला प्रश्न देखते हैं। तो देखिए आज का पहला प्रश्न कहा गया है कि एनडीए ने तीन सौ चौवन सीटें के साथ भारत में आम चुनाव 2019 में जीता था। एनडीए ने ना, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस इसका फुल फॉर्म होता है। तो पूछ रहा है कि इसका पूर्ण रूप क्या है। तो हिंदी में क्या होता है, इंग्लिश में नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस होता है। अब इसका देखिए हिंदी नाम होता है, नेशनल मतलब होता है राष्ट्रीय, डेमोक्रेटिक होता है मतलब जनतांत्रिक, और अलायंस का मतलब होता है गठबंधन, है ना। तो राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन इसका सही आंसर हो जाएगा। Option number D is correct answer हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहा गया है कि भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य है। तो मौलिक कर्तव्य कुल टोटल ग्यारह है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कितना है, ग्यारह। तो ऑप्शन नंबर बी is आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहा गया है कि सारे जहां से अच्छा गीत किसने लिखा है। आपको पता होगा एक गाना है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा हमारा। अब पूछ रहा है कि इस गीत का लेखक कौन है। तो इस गीत का लेखक है मोहम्मद इकबाल साहब। इसी ने लिखा था सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा है। अब चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि विश्व का सबसे लोकप्रिय खोज इंजन, खोज को इंग्लिश में कहते हैं सर्च, खोज को इंग्लिश में क्या कहते हैं, सर्च कहते हैं ना, सर्च इंजन। तो विश्व का सबसे लोकप्रिय सर्च इंजन कौन सा है, गूगल है वर्तमान। लगभग इसका 20 से 21 साल अब हो चुका है अभी। इसमें से इससे आगे कोई भी इंजन नहीं है। इसमें सर्च लगभग बहुत ही किया जाता है। लगभग दुनिया के लगभग 100% सर्च में से 70 से 75% सर्च केवल गूगल से ही किया जाता है। तो इसका option number D is correct answer हो जाएगा। इसमें अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहा गया है कि 2019 में एक सर्वेक्षण के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन सा है। तो 2019 में एक सर्वेक्षण हुआ था, सभी देशों में सर्वेक्षण किया गया था कि कौन-कौन देश कितना खुशहाल रहता है। तो इसमें से फिनलैंड जो है ना सबसे खुशहाल देश माना गया था, देखा गया था, क्योंकि उस देश में लोग बहुत ही खुशी से रहते थे। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option number A correct answer हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
तो अगला प्रश्न यहाँ पर कहा गया है कि भारत में राज्यपाल को हटाने का अधिकार किसके पास है? राज्यपाल एक राज्य में होता है, तो भारत में राज्यपाल हटाने का शक्ति किसके पास होता है? क्या न्यायपालिका के पास होता है, या भारत के मुख्य न्यायाधीश के पास होता है, या राष्ट्रपति के पास होता है, या प्रधानमंत्री के पास? तो देखिए इसका ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा, प्रधानमंत्री के पास। प्रधानमंत्री मतलब क्या होता है? ये केंद्र सरकार होता है। कौन सरकार होता है? केंद्र सरकार। यानी केंद्र सरकार के पास जो होता है राज्यपाल को हटाने की शक्ति होता है। इसका option number D correct answer हो जाएगा। अब चलिए हम लोग अगला प्रश्न पढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहा गया है कि नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है? तो इसका ऑप्शन ए नंबर सही हो जाएगा, छः क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है। कितने क्षेत्रों में? छः क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है। चलिए अब हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहा गया है कि दबाव की इकाई का क्या है? दबाव की इकाई क्या है? दबाव का मतलब समझते हैं? दबाव का मतलब क्या होता है? दाब। क्या होता है? दाब। अगर आपको पता है आज के समय में अगर आप लोग दबाव में पढ़ा पढ़ाई करते हैं दबाव में, तो कल आप लोग क्या हो जाएंगे? परीक्षा में पास हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? पास। कल आप लोग क्या हो जाएंगे? पास। तो इसलिए दबाव कैसा मात्रा क्या होता है? पास्कल होता है। तो ऑप्शन ए नंबर इज क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि विप्रो लिमिटेड के संस्थापक कौन है? विप्रो लिमिटेड एक कंपनी है, इसके संस्थापक कौन है? तो इसका संस्थापक का नाम है M H Azim Premji. M H Azim Premji है, है ना। अब चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं।
तो जैसा कि अगला प्रश्न देख रहे हैं कि जवाहरलाल नेहरू की आत्मकथा का नाम क्या? तो जवाहरलाल नेहरू ने एक आत्मकथा 1944 में लिखा था ना, जिस आत्मकथा का नाम है भारत की खोज। तो इसका option number A correct answer हो जाएगा।
तो आशा करते हैं ये जो दस ठो जनरल नॉलेज का जो क्वेश्चन बताएं आप लोग बहुत ही बढ़िया तरह से याद कर लेंगे और समझ गए होंगे। तो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो कृपया सा एक लाइक कर दीजिएगा, और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।